हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है upciss prime YouTube channel पर। यह ADCA basic course का 21 वीडियो है और ms word का पार्ट 12 वीडियो है, क्योंकि हम अपने इस सीरीज में ADCA basic course बिल्कुल शुरू से सिखा रहा हूं और इस समय हम ms word सीख रहा हूं। यदि आप लोग बिल्कुल शुरू से ms word सीखना चाहते हैं या फिर ADCA course की तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोग हमारे चैनल के द्वारा सीख सकते हैं बिल्कुल शुरू से। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम जानेंगे ms word के review tab के बारे में कि review tab का काम क्या होता है। तो चलिए अपने वीडियो को हम शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। हमने यहाँ पर अपने ms word को ओपन कर लिया। पिछले वीडियो में हमने mailing, reference, page layout, design, insert, home और फाइल, इन सभी के बारे में कंप्लीट कर लिया है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि review tab क्या होता है और इसका वर्क कैसे करते हैं, इनमें जो ऑप्शन दिए होते हैं इनका यूज हम किस तरीके से करेंगे। तो इसके लिए आप लोग हमारे इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। तो हम सबसे पहले जान लेते हैं कि review tab होता क्या है। ms word में review tab एक बेहद ही उपयोगी टैब है। इस टैब के अंदर मौजूद कमांड का उपयोग करके यूजर अपने वर्ड डॉक्यूमेंट में स्पेलिंग और ग्रामर संबंधित गलतियां चेक कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट में किए गए बदलावों को ट्रैक करके रख सकते हैं, डॉक्यूमेंट को अलग भाषा में ट्रांसलेट कर सकते हैं। यदि हमें कमेंट जोड़ना हो तो हम इसमें कमेंट जोड़ सकते हैं। review tab में कुछ महत्वपूर्ण कमांड दी गई हैं। इसमें कुल सात ग्रुप होते हैं, जैसे कि प्रूफिंग का, लैंग्वेज का, कमेंट, ट्रैकिंग, चेंज और कंपेयर तथा प्रोटेक्ट। ये हमारे सात ग्रुप हैं। इन सात ग्रुप का काम अलग-अलग होता है। ग्रुप वाइज इसलिए डिवाइड रहता है कि हमको समझने में आसानी हो। तो जो ग्रुप दिए हुए हैं हर ग्रुप में इनका यूज अलग-अलग होता है। तो चलिए हम जान लेते हैं review tab के प्रत्येक ग्रुप में मौजूद कमांड के बारे में कि इसमें किस कमांड का क्या काम होता है। तो सबसे पहले हम जानेंगे प्रूफिंग का। प्रूफिंग का मतलब होता है जैसे कि इसमें हमारे spelling, grammar, define, thesaurus, word count इतने ऑप्शन दिए होते हैं। सबसे पहले spelling and grammar. Spelling and grammar से होता है जब हम अपना डॉक्यूमेंट तैयार करते हैं, अगर कोई मीनिंग मिस्टेक हो जाए या कोई मीनिंग में गलती हो जाए तो स्पेलिंग एंड ग्रामर से हम उस मीनिंग को बहुत ही आसानी से सही कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे हमको टाइप कर लेते हैं, टाइप करेंगे थोड़ा उसका टेक्स्ट का साइज बड़ा कर लें ताकि आप लोगों को समझाने में आसानी हो। जैसे कि मान लिया यहाँ पर अभी हम टाइप करते हैं कंप्यूटर, कंप्यूटर टाइप किया और इंटर किया। जो कंप्यूटर लिखा है बिल्कुल सही लिखा है, इसीलिए इसके नीचे कोई भी अंडरलाइन वगैरह नहीं आई है। आप लोग जब टाइप करते हैं तो देखते होंगे कि जो भी हम टाइप करते हैं उसके नीचे एक जिग जैग लाइन आ जाती है। जैसे यहाँ पे कंप्यूटर से हमने ई को हटा दिया और इंटर कर देंगे, कुछ इस तरीके से लाइन आ जाएगी। जब हम अपना नाम टाइप करते हैं तो नाम के भी आगे जिग जैग लाइन आ जाती है। लेकिन जो इसकी एक डिक्शनरी होती है, इसके डिक्शनरी में जो भी हमारे लेटर होते हैं, जिस जिस भी मीनिंग का कोई अर्थ होता है उस मीनिंग को ये सही करता है। जब हमारा नाम जो है, जैसे कि मान लिया हमारा नाम रोहित वर्मा है, यहाँ पे जो रोहित वर्मा टाइप करेंगे तो उसके नीचे भी इस तरीके की लाइन आएगी, क्योंकि हमारे ms word को पता नहीं है कि इसका काम क्या होता है। जैसे रोहित वर्मा का मतलब क्या है, वो एक नाम है। जैसे कोई नाम स्थान होते हैं तो उसके आगे इसी तरीके की लाइन आती है, उसके बारे में भी हम बताएंगे कि उसका यूज किस तरीके से हम कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे कंप्यूटर लिखा था, ई को हटा दिया तो हमारा कंप्यूटर गलत हो गया। हम अपने कंप्यूटर को सही करना चाहते हैं तो यहाँ पे स्पेलिंग चेक एंड ग्रामर का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दें, या इसके नीचे एफ सेवन लिख के आ रही है हमारी, इसकी शॉर्टकट होती है स्पेलिंग चेक एंड ग्रामर की। जैसे कि इस पर क्लिक करेंगे तो इस साइड में हमारे स्पेलिंग आ जाती हैं, जैसे कंप्यूटर, कंप्यूट, कंपोर्ट। इसमें से जो भी मीनिंग सही हो उस मीनिंग को यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं। इग्नोर करना है तो इग्नोर कर देंगे, तो जो यहाँ पे लिखा है हमने यही रहेगी। जैसे कंप्यूटर है, कंप्यूटर सही है, इस पर क्लिक करेंगे, चेंज पे क्लिक कर देंगे तो हमारी जो मीनिंग है कंप्यूटर की सही हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पे हम टाइप करते हैं रोहित वर्मा, टाइप किया और इंटर कर दिया, तो आप लोग देख रहे होंगे इसमें भी हमारी नीचे लाइन आ रही है। हम चाहते हैं कि इसकी डिक्शनरी में मीनिंग ऐड कर लें अपने अकॉर्डिंग, जैसे कि जो भी मीनिंग हमको उचित लगती हैं, अगर वो मीनिंग हम इसकी डिक्शनरी में ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पे टाइप किया लखीमपुर, लखीमपुर टाइप किया, इसके नीचे भी हमारी उसी तरीके की लाइन आ रही है। हम चाहते हैं जब भी रोहित वर्मा लिखें या लखीमपुर लिखें तो उसके नीचे इस तरीके की लाइन ना आए, तो उसके लिए इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे, स्पेलिंग चेक एंड ग्रामर में जाएंगे, यहाँ पे ऐड लिखा हुआ ऐड पे क्लिक कर लेंगे और यस कर लेंगे। ठीक उसी तरीके से लखीमपुर को यहाँ से ऐड कर लेंगे। तीन मीनिंग हमारी ऐड हो गई। अब हम इसको यहाँ से डिलीट करते हैं और यहाँ पे टाइप कर देंगे रोहित वर्मा। जैसा ही हमने यहाँ पे टाइप किया रोहित वर्मा और इंटर कर देंगे तो आप लोग देख रहे होंगे इसके नीचे कोई भी लाइन नहीं आई। यहाँ पे टाइप किया लखीमपुर, लखीमपुर टाइप कर देंगे और इंटर कर देंगे, यहाँ पर भी कोई लाइन नहीं आएगी, क्योंकि जो ms word की डिक्शनरी होती है उस डिक्शनरी में हमने इन मीनिंग को ऐड कर दिया। तो आप लोग समझ गए होंगे कि स्पेलिंग एंड ग्रामर का मतलब क्या होता है। फिर इसमें दिया हुआ है डिफाइन। डिफाइन का मतलब होता है कि जब हम इस पर कोई वर्ड, कोई लेटर तैयार करते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ से हम देख सकेंगे कि जो भी हम यहाँ पे टाइप कर रहे हैं यहाँ पे कौन सी लैंग्वेज सेट की गई है। जो यहाँ पे लैंग्वेज सेट की गई है इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट सेट की गई है, यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ से भी हम देख सकते हैं इसकी डिक्शनरी है, ढूंढना चाहे तो यहाँ से ढूंढ भी सकते हैं। फिर इसी में हमारा एक ऑप्शन आता है थिसारस। थिसारस का मतलब होता है कि हम जैसे कि यहाँ पे मान लिया एग्जांपल कंप्यूटर ही टाइप करते हैं, कंप्यूटर से रिलेटेड नाउन वगैरह जो भी इसके वर्ड होते हैं, कंप्यूटर से रिलेटेड जो भी इसके शब्द हैं, जैसे कि पर्यायवाची शब्द हमको पता करना है कंप्यूटर के, तो कंप्यूटर को सेलेक्ट कर लेंगे। डायरेक्ट इसी तरीके से इस पर क्लिक कर देंगे तो कंप्यूटर से रिलेटेड जो भी वर्ड होते हैं, प्रोसेसर हो गया, सीपीयू हो गया, माइक्रोचिप हो गया, इस तरीके के इसमें बहुत से कंप्यूटर से रिलेटेड हमारे ऑप्शन आ जाते हैं। कंप्यूटर पे क्लिक कर लो, यहाँ से फिर इस पर क्लिक कर दो तो सेम वही कंप्यूटर से रिलेटेड हमारे आ जाते हैं। Super computer, main frame computer. तो आप लोग समझ गए होंगे कि इसका यूज कैसे होता है। तो आप लोग समझ गए होंगे कि कंप्यूटर में हम थिसारस का यूज कैसे करते हैं। जैसे यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं teacher, T E A C H E R, teacher type किया और इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो टीचर से रिलेटेड जो भी वर्ड होंगे वो यहाँ पे आ जाएंगे। जैसे एजुकेटर, ट्यूटर, कोच, ट्रेनर, ये हमारे टीचर से रिलेटेड वर्ड होते हैं। इस तरीके से हम थिसारस का यूज करते हैं। क्लोज कर देंगे, वहाँ से हट जाएगा। फिर इसी में वर्ड काउंट का ऑप्शन आता है। वर्ड काउंट से क्या होता है, वर्ड काउंट जानने से पहले यहाँ पे ट्रांसलेट और लैंग्वेज का मतलब हम समझ लेते हैं कि इसका काम क्या है। ट्रांसलेट होता है जैसे कि मान लिया हमको पता करना है कि जो कंप्यूटर लिखा है, कंप्यूटर को हम इसको अदर लैंग्वेज में किस नाम से जानते हैं। जैसे कि मान लिया फ्रेंच लैंग्वेज में हमको जानना है कि कंप्यूटर किस तरीके से उसमें लिखते हैं फ्रेंच लैंग्वेज में, तो हम यहाँ से कंप्यूटर को सेलेक्ट करेंगे, ट्रांसलेट पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे ट्रांसलेट सेलेक्ट टेक्स्ट है, इस पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पर फ्रॉम इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट, जो हमारा कंप्यूटर लिखा हुआ है इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट की लैंग्वेज में लिखा हुआ है, इसको हम कन्वर्ट करेंगे तो फ्रेंच, जो यहाँ पे फ्रेंच लिखाई दिखाई दे रहा है इस लैंग्वेज में कन्वर्ट करना है। यहाँ से हम जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नीचे दिखाई दे रहे हैं कंप्यूटर, तो फ्रेंच को हम यानी कि फ्रेंच लैंग्वेज में हम अपने कंप्यूटर को इस तरीके से लिखते हैं, यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो आप लोग ट्रांसलेट कर सकते हैं। अगर हमें किसी अदर लैंग्वेज में करना हो, हिंदी, इंग्लिश, जिस भी लैंग्वेज में हम ट्रांसलेट करना चाहते हैं तो यहाँ से ट्रांसलेट कर सकते हैं। लैंग्वेज दिया हुआ है, यहाँ से जो भी लैंग्वेज सेट करना हो तो यहाँ से हम लैंग्वेज सेट कर सकते हैं कि हमारे कंप्यूटर में कौन सी लैंग्वेज इंस्टॉल है, कौन सी लैंग्वेज यहाँ से हम उसको इंस्टॉल है, कौन सी इनेबल है, ये देख सकते हैं। हमारे में हिंदी यहाँ पे नहीं इंस्टॉल लैंग्वेज नहीं है तो यहाँ पे नहीं शो हो रही, क्योंकि इंग्लिश यूनाइटेड स्टेट हमारे कंप्यूटर में इंस्टॉल है, वो दिखाई दे रही है। एडिट लैंग्वेज यानी कि जो ग्रामर वगैरह है वो हमारी कीबोर्ड लेआउट है किसमें, वो भी यूनाइटेड स्टेट में है। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं कि हमारे कंप्यूटर में कौन सी लैंग्वेज इंस्टॉल है। इसी तरीके से वर्ड काउंट आता है। वर्ड काउंट जानने से पहले थोड़ा हमें समझ लेते हैं कि इस पर मैटर थोड़ा टाइप कर लें, तभी आप लोग इसका यूज अच्छे से समझ पाएंगे। जैसे यहाँ पे हम टाइप करते हैं रैंड, रैंड टाइप किया, ब्रैकेट ओपन और क्लोज कर देंगे। आप लोग इसका यूज प्रीवियस वीडियो में देखा होगा। यदि आप लोग हमारे चैनल के माध्यम से बिल्कुल शुरू से ms word सीख रहे हैं तो आप लोगों को ऑप्शन बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएंगे। इतना टाइप कर देंगे, इंटर कर देंगे, यहाँ पर हमारा रैंड के माध्यम से हम इतना डाटा टाइप कर लेंगे। थोड़ा बड़ा है, सेलेक्ट करके इसका साइज छोटा कर लेते हैं। साइज हमने छोटा कर लिया, जस्टिफाई कर लिया, बराबर हो गया। तो इतना मैटर हमने यहाँ पे टाइप कर लिया। फिर वर्ड काउंट पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने नई विंडो ओपन हो जाएगी। इसमें हमने कितने पेज हैं, पेज दिखाई दे रहे हैं, दो पेज लिखे हुए हैं। टोटल वर्ड दो सौ उनतालीस, करेक्टर नो स्पेस सहित एक हज़ार तिरसठ और विथ स्पेस यानी कि स्पेस के साथ बारह सौ सत्तानवे, टोटल पैराग्राफ पाँच और टोटल लाइन सैंतीस लिखी हुई हैं। इस तरीके से हम वर्ड काउंट कर सकते हैं। स्टेटस बार में भी यहाँ पे पेज दिखाई दे रहे हैं और वर्ड दिखाई दे रहे हैं, कितने लिखे हुए हैं, लैंग्वेज कौन सी है वो भी यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो आप लोग इतना समझ गए होंगे कि इसका यूज हम किस तरीके से कर सकते हैं प्रूफिंग ऑप्शन का। और लैंग्वेज ऑप्शन दोनों हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिए। अब हम कमेंट के बारे में जानते हैं, कमेंट क्या होती हैं। जैसे कि किसी भी वर्ड के बारे में हमको कोई कमेंट देना है, जिस भी वर्ड के बारे में हमको कमेंट देना है उस वर्ड को सेलेक्ट करेंगे, कमेंट पे क्लिक कर देंगे न्यू कमेंट में। यहाँ पे इसके बारे में जो भी हमको लिखना है वो यहाँ से हम टाइप कर सकते हैं। जैसे एक कमेंट इसके बारे में दे दी, डॉक्यूमेंट है, डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करेंगे, इस पर क्लिक कर देंगे न्यू कमेंट। यहाँ से भी हम कमेंट देना चाहें तो यहाँ से भी दे सकते हैं। इसी तरीके से एक एक करके यहाँ से कमेंट हम ऐड कर लेंगे। चार पांच कमेंट ऐड कर लें ताकि आप लोग इसका यूज अच्छे से समझ पाएँ। जैसे न्यू कमेंट है, इसको यहाँ से हमने ऐड कर लिया। इतना ऐड करने के बाद सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है शो कमेंट। इन ऑप्शन को अभी हम देखेंगे। यहाँ पे शो कमेंट लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर देंगे। जो भी हमने कमेंट यहाँ पे ऐड की हैं वो कमेंट यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। तो आप लोग यहाँ से अपनी कमेंट को शो करा सकते हैं और यहीं से हाइड करा सकते हैं। फिर इसी में डिलीट कमेंट का ऑप्शन दिया हुआ है। अगर हमें किसी भी कमेंट को डिलीट करना, जैसे एक कमेंट है, इस कमेंट को हम यहाँ से डिलीट करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे, डिलीट कर देंगे। यहाँ से क्लिक करेंगे, डिलीट करेंगे, तो जो कमेंट हमारी सेलेक्ट होगी वही डिलीट होगी। डिलीट ऑल कमेंट करेंगे तो सारी की सारी कमेंट हमारी डिलीट हो जाएंगी। जैसे कि इस कमेंट को डिलीट करना है, क्लिक किया, डिलीट पे क्लिक कर देंगे, हमारी कमेंट यहाँ से डिलीट हो जाएगी।
फिर हम कंट्रोल के साथ जेड बटन प्रेस कर देंगे तो हमारी कमेंट ऑटोमेटिक आ जाएगी, अंडू हो जाती है। यहाँ पर समय भी दिया हुआ है कि हमारी कमेंट कब इंसर्ट की गई। फिर इसी में प्रीवियस और नेक्स्ट का ऑप्शन दिया हुआ है। नेक्स्ट कमेंट पे जाना, इस पर क्लिक कर देंगे, नेक्स्ट कमेंट पे यहाँ से हम जा सकते हैं। प्रीवियस कर देंगे तो हम फिर अपने पहली कमेंट पे इस तरीके से यहाँ से आ सकते हैं। तो आप लोग कमेंट का ऑप्शन भी समझ में आ गया होगा कि कमेंट का मतलब क्या होता है। फिर इसी के बाद हमारा आता है ट्रैक चेंज। ट्रैक चेंज का काम क्या होता है, जैसे कि मान लिया हमने यहाँ पे एक लेटर तैयार किया, हम अपना लेटर किसी दूसरे को भेजना चाहते हैं, दूसरे को हम अपना लेटर भेजे, तो हम यहाँ पे ट्रैक चेंज ऑन कर देंगे कि जिसको हमने अपना लेटर भेजा है उसने इस लेटर में क्या बदलाव किया है, क्या उसने चेंज किए हैं और क्या उसने नया ऐड किया है, क्या उसने नया डिलीट किया है। तो वो हम यहाँ ट्रैक चेंज पे क्लिक कर देंगे, ट्रैक चेंज ऑन कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पे लिखा है वीडियो प्रोवाइड्स, इसको यहाँ से सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से डिलीट कर देंगे। तो डिलीट करेंगे, यहाँ पे सिंपल मार्कअप लगा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे, ऑल मार्कअप पे क्लिक कर देंगे। जो भी हम डिलीट करेंगे कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, ये डिलीट किया गया हुआ है। इसमें हम अगर नया कोई ऐड करेंगे तो यहाँ से हम जो भी टाइप करेंगे, जैसे कितना टाइप किया यहाँ पे U P C I S S prime यह टाइप कर दिया, नया ऐड किया है। फिर यहाँ पे पेज दिया हुआ है, पेज को सेलेक्ट करके डिलीट कर देंगे तो डिलीट जो करेंगे बीच से कटा हुआ आएगा और जो हम ऐड करेंगे वो इस तरीके से दिखाई देगा। किसी भी टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे इसको हम बोल्ड कर लेते हैं, थोड़ा साइज बड़ा कर लेते हैं, कलर चेंज कर लेते हैं और हाईलाइट कर देते हैं। तो इतना करेंगे तो यहाँ पर भी दिखाई देगा कि हम अपने टेक्स्ट को यहाँ पे बोल्ड किया है, कलर चेंज किया है और उसको हमने एडिट किया है। जो भी हम बदलाव करेंगे साइड में लिखकर भी आएगा। इस तरीके से हम हमको पता चलता जाएगा कि उस व्यक्ति ने इसमें क्या ऐड किया है, क्या डिलीट किया है, टेक्स्ट का कलर कौन सा रखा है, टेक्स्ट का साइज क्या रखा है, यहाँ से उसकी स्टाइल जो भी रखनी हो यहाँ से स्टाइल हो रख लेगा। तो इस तरीके से हम ट्रैक चेंज का यूज कर सकते हैं। फिर इसी में लिखा हुआ है ऑल मार्कअप, यानी कि सिंपल मार्कअप पे क्लिक कर देंगे तो हमारा जो यहाँ पे लेटर होगा सिंपल दिखाई देगा। जिस भी पैराग्राफ के सामने कोई बदलाव किया होगा उसके सामने यहाँ पे इस तरीके की एक लाइन दिखाई देगी, यानी कि सिंपल लाइन दिखाई देती है। और यहाँ पे क्लिक करेंगे, ऑल मार्कअप पे क्लिक कर देंगे तो हमारा जो डॉक्यूमेंट है कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। यहाँ पर शो भी होगा क्या डिलीट किया, क्या इंसर्ट किया, किसका साइज हमने कितना बड़ा किया, कौन कलर लगाया, वो सब यहाँ से दिखाई देता है। नो मार्कअप कर देंगे तो हमारा जो लेटर है सिंपल हो जाएगा, जो भी इसमें डिलीट किया वो भी नहीं दिखाई देगा, यानी कि बिल्कुल प्लेन दिखाई देगा।
यहाँ पे ओरिजिनल दिया हुआ है, ओरिजिनल पे क्लिक कर देंगे तो जो हमारा लेटर पहले था सेम उसी तरीके से लेटर हमारा दिखाई देगा। हम यहाँ पे ऑल मार्कअप पे क्लिक कर देंगे तो लेटर हमारा पहले जैसे दिखाई देने लगता है। शो मार्कअप में जाएंगे, कमेंट यहाँ पे शो हो रही है, कमेंट हाइड करनी है, यहाँ पे टिक लगा हुआ है, टिक हटा देंगे, कमेंट हाइड हो जाएंगी। कमेंट दिखानी है तो यहाँ पे आएंगे, कमेंट यहाँ से हम दिखा सकते हैं। इसमें जो हमने फॉर्मेटिंग ऐड की है, फॉर्मेटिंग दिखानी है तो यहाँ पे आएंगे शो मार्कअप में, यहाँ पे लिखा हुआ है फॉर्मेटिंग, इस पर से टिक हटा देंगे तो यहाँ पे जो फॉर्मेटिंग की थी साइड में दिखाई दे रही थी वो हट जाएगी। शो करानी है तो यहाँ पे आएंगे, इस पर क्लिक कर देंगे, हमारी शो होने लगती है। फिर इंटरेक्शन एंड डिलीशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से जो हमने इंसर्ट किया है वो यहाँ पे दिखाई दे रहा था, जो हमने डिलीट किया है वो दिखाई दे रहा दिखाई दे रहा था। अब यहाँ पे जैसे हमने इस पे से टिक हटा दिया, कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। इस पर टिक लगा देंगे तो जो हमने इंसर्ट किया है वो दिखाई देगा, जो हमने डिलीट किया है वो यहाँ से दिखाई देगा। यानी कि यहाँ से हम देख सकते हैं। बैलून्स में जाएंगे, शो रिवीजन इन बैलून्स पे क्लिक कर देंगे तो हमारे सामने यहाँ पे दिखाई देगा जो हमने ऐड किया है, जो डिलीट किया है वो इस तरीके से यहाँ पर दिखाई देगा। कमेंट भी दिखाई दे रही हैं और जो हमने यहाँ से डिलीट किया वो इस साइड में दिखाई दे रहा है, जो हमने इंसर्ट किया वो भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इस पर क्लिक करेंगे, बैलून्स में जाएंगे, show all revision in line पे क्लिक कर देंगे तो एक ही लाइन में हमारा जो मैटर है, जो ऐड किया है, जो डिलीट किया है वो एक ही लाइन में इस तरीके से दिखाई देगा। यहाँ पे सामने लाइन आ जाती है। इसी में बैलून्स में क्लिक करेंगे, शो ओनली कमेंट और फॉर्मेटिंग। हम चाहते हैं केवल यहाँ पे कमेंट फॉर्मेटिंग दिखाई दें तो इस पर क्लिक कर लेंगे तो जो हमने कमेंट इंसर्ट की कमेंट दिखाई देंगी, जो फॉर्मेटिंग इंसर्ट की वो यहाँ से फॉर्मेटिंग दिखाई देगी। तो आप लोग ऑल मार्कअप शो मार्कअप का मतलब समझ गए होंगे। फिर इसी में हमारा review पैन का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे। review पैन हमको वर्टिकली चाहिए, हॉरिजॉन्टली, जैसा कि हमको वर्टिकली चाहिए इस पर क्लिक कर देंगे। साइड में रिवीजन का ऑप्शन आ जाता है, review पैन ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पे वो चीज़ें दिखाई देंगी जो हमने डिलीट की। यहाँ पे लिखा हुआ माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट डिलीट, यानी कि वीडियो प्रोवाइड्स को डिलीट किया, यहाँ पे डिलीट है। यहाँ पे कमेंट इंसर्ट की कमेंट भी दिखाई दे रही है। जो चीज़ इंसर्ट की है, जो चीज़ डिलीट की है, वो चीज़ यहाँ पे दिखाई देंगी। जो हमने टेक्स्ट का फॉन्ट बड़ा किया, कलर चेंज किया, यानी कि जो भी उस पर बदलाव किया वो सारी की सारी यहाँ पे हमें दिखाई देंगी। और वर्टिकली कर देंगे तो इस तरीके से आएगा, हॉरिजॉन्टली करेंगे तो इस तरीके से नीचे दिखाई देगा। तो इस तरीके से हम इनका यूज कर सकते हैं। फिर इसी में एक्सेप्ट और रिजेक्ट का ऑप्शन दिया हुआ है। हम चाहते हैं जिस भी व्यक्ति ने कुछ बदलाव किया, अगर वो सही है तो उसको हम एक्सेप्ट करना, तो यहाँ पे क्लिक कर लेंगे, अपना कर्सर रखेंगे, यहाँ से एक्सेप्ट कर लेंगे तो एक्सेप्ट हो जाएगा।
रिजेक्ट कर देंगे तो यहाँ से रिजेक्ट कर सकते हैं। इससे पहले यहाँ पे प्रीवियस और नेक्स्ट रिकॉर्ड लिखा हुआ है, इसका काम क्या होता है, इससे हम नेक्स्ट करेंगे तो आगे जाएंगे, जहाँ जहाँ पे बदलाव किया होगा वहाँ वहाँ इस तरीके से हम देख सकते हैं। प्रीवियस करेंगे तो हम अपने पहले पेज पे आते चले जाएंगे, यानी कि जो भी बदलाव किया, यानी कि एक पेज बैक में आएंगे, नेक्स्ट करेंगे तो आगे आगे जा चलते जाएंगे, आगे आगे नेक्स्ट से हम देख सकते हैं, प्रीवियस से हम पीछे देख सकते हैं। तो आप लोगों को इतना तो समझ में आ गया होगा एक्सेप्ट रिजेक्ट, यहाँ से एक्सेप्ट कर सकते हैं, किस जो भी उसने बदलाव किया उसको रिजेक्ट करना है, वो चीज़ नहीं समझ में आ रही कि उसने क्या लिखा है, यहाँ से रिजेक्ट कर देंगे वो चीज़ हट जाएगी। एक्सेप्ट कर लेंगे यहाँ से हट एक्सेप्ट हो जाएगी, इसको रिजेक्ट कर देंगे तो वो चीज़ यहाँ से रिजेक्ट हो जाएगी। तो आप लोग समझ गए होंगे कि एक्सेप्ट और रिजेक्ट क्या होता है। फिर इसी में हमारा आता है कंपेयर का। कंपेयर का मतलब होता है कि एक फाइल से जो हमने एक लेटर यानी कि एक डॉक्यूमेंट बनाया है उसको हम दूसरे से दूसरे डॉक्यूमेंट के साथ कंपेयर करना चाहते हैं, तो यहाँ पे हम कंपेयर कर सकते हैं। जैसे कि ये एक है, इसको यहाँ पे हम फाइल में जाते हैं, सेव कर लेते हैं। डेस्कटॉप पे सेव करना है तो यहाँ पे कंप्यूटर पे क्लिक करेंगे, डेस्कटॉप पे क्लिक कर लेंगे, यहाँ पे डी ए डाटा नाम से हम इसको सेव कर लेते हैं। यहाँ पे ओके कर देंगे, हमारी ये फाइल सेव हो जाएगी। इसको यहाँ से क्लोज करते हैं। फिर हम अपने ms word को यहाँ से ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे हम कोई दूसरा मैटर टाइप कर लेते हैं। जैसे यहाँ पे इक्वल लगाया, टाइप कर दिया रैंड, साइज बड़ा कर दिया और इंटर कर दिया। फिर इंसर्ट में चलते हैं, यहाँ पे एक दो पिक्चर हम इंसर्ट कर लेते हैं। जैसे कि हम एक कंप्यूटर की पिक्चर यहाँ पे इंसर्ट कर लिए, इसका साइज थोड़ा बड़ा है, यहाँ से इसका साइज हम थोड़ा कम कर लेते हैं। जैसे एक फाइल हमने ये बनाई, इस फाइल को यहाँ पे फाइल में जाके सेव कर लेते हैं। कंप्यूटर में डेस्कटॉप पे यहाँ पे हम टाइप कर लेंगे डी मतलब ए एस नाम से सेव करते हैं डेस्कटॉप पे। डेस्कटॉप पे टिक लगा के यहाँ पे सेव कर देंगे, हमारी फाइल सेव हो जाएगी। फिर हम review में आएंगे, कंपेयर में जाके यहाँ पे कंपेयर पे क्लिक कर देंगे। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट कि हम यहाँ पे फाइल दे देंगे, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट यहाँ पे है, क्लिक करेंगे। जिस भी लोकेशन पे हमारी फाइल हो उसको यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे डाटा में गए, डाटा वाली पे क्लिक कर देंगे, ओरिजिनल फाइल ओपन कर देंगे, हमारी डाटा नाम की फाइल यहाँ पे ऐड हो जाएगी। यानी कि डाटा नाम की फाइल और जो हमने बाद में बनाई है दोनों को कंपेयर कराना है। यहाँ से हम अपने दोनों फाइलों को ऐड करा लेंगे और यहाँ से हम अपने दोनों फाइलों को ऐड करा लिया, फिर यहाँ पे ओके कर देंगे और यहाँ से यस कर देंगे तो हमारी दोनों फाइलें यहाँ पे दिखाई देंगी। यहाँ पे जो दिखाई दे रही है कंपेयर डॉक्यूमेंट है जो हमने बनाई। यहाँ पे जो आप लोगों को सबसे ऊपर दिखाई दे रही है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, जो नीचे है नीचे हमने जो बाद में बनाई है वो फाइल यहाँ पे दिखाई दे रही है, आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे। जो बाद में बनाई ये है, इस तरीके से हम दोनों फाइलों को यहाँ पे कंपेयर कर सकते हैं। देखो, यानी कि तुलना कर सकते हैं कि पहले वाली फाइल में क्या ऐड किया गया है, क्या डिलीट किया गया है, और दू-, जो दूसरी वाली फाइल है उसमें हमने क्या इंसर्ट किया है, किस तरीके की फाइल है। तो इस तरीके से हम अपने कंपेयर डॉक्यूमेंट और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट में तुलना कर सकते हैं। यानी कि कंपेयर का मतलब ही होता है कंपेयर करना, यानी कि तुलना करना। फिर इसी में हमारा ऑप्शन एक आता है, जैसे इसको यहाँ से हम क्लोज करते हैं, क्लोज कर दिया। फिर इसी में आता है एक हमारा कंबाइन। कंबाइन का मतलब होता है कि हम अपने फाइल को जोड़ सकते हैं। जैसे कि एस नाम की फाइल को सेलेक्ट किया, यहाँ पे ये फाइल सेलेक्ट हो गई, इस पर क्लिक करेंगे, डाटा नाम की फाइल पे क्लिक करके इसको यहाँ से हम ओपन कर लेंगे और यहाँ से ओके कर देंगे। तो जो दोनों फाइलें हमारी हैं, दोनों फाइलें इसमें हमारी ऐड हो जाएंगी। देख रहे होंगे पहली फाइल हमारी ये है, ये ऐड हो गई। फिर इसी में दूसरी फाइल है, दूसरी फाइल को ऐड कर सकते हैं। यानी कि हम अलग-अलग फाइलें बनाएंगे। जैसे एक फाइल एक फाइल बनाई पहली, दूसरी फाइल अलग-अलग बनाई, यानी कि चार पांच फाइलें हैं, तो हम दो फाइलों को ऐड करना चाहते हैं, तो कंपेयर में आके कंबाइन से हम उन दोनों फाइलों को ऐड कर सकते हैं। सो सोर्स डाटा पे क्लिक करेंगे, ओरिजिनल पे क्लिक कर देंगे तो ओरिजिनल दिखाई देगी हमको। यहाँ पे फिर क्लिक करेंगे, हमको रिवाइज फाइल देखनी, इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ से रिवाइज्ड फाइल हम देख सकते हैं। इस तरीके से हम इन ऑप्शन का यूज करते हैं। फिर इसी में हमारा आता है रिस्ट्रिक्टिंग एडिटिंग, इसका काम क्या होता है, तो इसको यहाँ से थोड़ा हटा देते हैं और इसमें जो भी हमने बदलाव किया वो सारा का सारा हटा दें, तब आप लोग इसका यूज अच्छे से समझ पाएंगे। यहाँ पे क्लियर कर देंगे, जो भी इसमें बदलाव किया वो हट जाएगा। इस तरीके से हम review में आएंगे, डिलीट में जाके डिलीट पे, डिलीट पे क्लिक करेंगे, डिलीट ऑल कमेंट कर देंगे, सारी कमेंट हमारी हट जाएंगी। रिजेक्ट में आके आर रिजेक्ट ऑल चेंज कर देंगे, सारा का सारा मैटर हट जाएगा। इतना करने के बाद रिस्ट्रिक्ट एडिटिंग ये ऑप्शन दिया हुआ है, इसकी सहायता से हम इसमें पासवर्ड लगा सकते हैं। हम चाहते हैं इस पे केवल हम ही वर्क कर सकें, दूसरा कोई व्यक्ति आए वो वर्क ना कर सके, यानी कि हम अपने इस फाइल को लॉक कर सकते हैं। जैसे इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक कर दिया हमने, इस पे टिक लगा देंगे, यहाँ पे इस पे टिक, तीनों पे टिक लगा देंगे। फिर यहाँ पे लिखा हुआ है यस स्टार्ट इनक्रिंग प्रोटेक्शन, इस पे क्लिक कर लेंगे। यहाँ से हम पासवर्ड दे देंगे, जैसे वन टू थ्री पासवर्ड दिया, नीचे लिखा हुआ इस पर क्लिक कर लेंगे वन टू थ्री और यहाँ से हम ओके कर देंगे। अब हम इसमें कुछ भी लिखेंगे, कुछ नहीं लिख सकते क्योंकि हमने इसमें पासवर्ड टाइप कर दिया है। यहाँ पे हम अगर कुछ लिखना चाहें तो नहीं लिख सकते, ना कोई इसमें बदलाव कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे क्लिक किया तो आप लोग देख रहे होंगे सारे ऑप्शन हमारे हाईलाइट ही नहीं हो रहे हैं क्योंकि इसमें हमने पासवर्ड लगा रखा है। जैसे पासवर्ड हटाना है तो यहाँ पे स्टॉप प्रोटेक्शन लगा है, इस पर क्लिक कर देंगे, यहाँ पे टाइप कर देंगे वन टू थ्री और यहाँ पे हम ओके कर देंगे तो पासवर्ड हट जाएगा। अब हम जो चाहें वो यहाँ पे लिख सकते हैं। साइज बड़ा करना है, साइज यहाँ से थोड़ा बड़ा कर लेते हैं ताकि आप लोग इसका यूज अच्छे से समझ पाएँ। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि जो हमने review tab को यहाँ पे सीखा है, अगर इसमें आप लोगों के कोई डाउट रह गए हों तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो हमें उम्मीद है कि आप लोगों को review tab अच्छे से समझ में आया होगा। फिर हम अगले वीडियो में जानेंगे व्यू टैब के बारे में कि व्यू टैब क्या है, इसका यूज हम किस तरीके से करते हैं। तो वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। हम मिलते हैं अगले वीडियो में व्यू टैब के साथ। उससे पहले यदि आप लोग हमारे चैनल के माध्यम से ms word बिल्कुल शुरू से सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और हम अपने चैनल पर ADCA basic course बिल्कुल फ्री में और शुरू से सिखा रहा हूं। Thanks for this watching video. हम मिलते हैं अगले वीडियो में।